हेलो फ्रेंज, अक्सर कहा जाता है कि मा बनने के लिए एक औरत का स्वस्थ होना बहुत जरूरी है उसकी पूरी बॉडी सही होने चाहिए, बच्चे दानी कमजोर नहीं होनी चाहिए और इनी चीजों के साथ साथ उनका शरीर सक्षन होना चाहिए एक बेबी को केरी करने के लिए लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक महिला का वज़न भी बहुत ज्यादा माईने रगता है जानते हैं कि जो लेडी बहुत ज्यादा ओवरवेटिड होती हैं यानि कि जिनका मोटापा काफी ज्यादा होता है उनका शरीर अंदर से बिमारियों का घर होता है ये बात एक शोद से सामने आई है कहा जाता है कि मोटापा बिमारियों का घर होता है जिस इनसान को मोटापा बहुत ज्यादा सताता है उसके शरीर के अंदर ब्लड प्रेशर, कॉलिस्ट्रॉल, बीपी सारी चीजों की प्रॉब्रम होती है और इसी वजह से इसका प्रभाव बच्चे दानी पर भी पढ़ता है यदि आप महिला है और आप बेबी कैरी करना चाहती है तो आपको वजन संतूलित करने की बहुत जरूरत है यदि आप बेबी कैरी करना चाहते है तो आपका वजन आपके height के according बिल्कुल set होना चाहिए 1.5 kg उपर नीचे चलता है लेकिन 10-15 kg उपर नीचे नहीं चल सकता है क्योंकि ऐसा होने से आपके बच्चे पर काफी ज्यादा प्रभाव परता है हो सकता है कि यदि आपका वजन थोड़ा ज्यादा हो और आप baby carry कर भी लें तो उसकी वज़े से आपको delivery में काफी ज्यादा problems का सामना करना पर सकता है इसलिए वजन को संतूलित करना बहुत ज़रूरी है यदि आपको वजन बहुत ज्यादा है तो आपको weight manage करने की ज़रूरत है सबसे पहले अच्छे तरीके से अच्छी training लीजे अपने आहाल को संतूलित करिए अपने weight को manage करे और इसके बाद कोशिश कीजे परिवार नियोजन की सो फ्रेंक्स ये है कुछ ऐसी बाते जिलके बारे में जानना आप करीब बहुत ज़रूरी था और इन पर ध्यान देना तो और भी ज़्यादा ज़रूरी है परिवार के अंदर किलकार या खुशिया लेकर आती है लेकिन वो खुशिया अच्छी तभी रहती हैं जब आप भी सुरक्षित रहें इसलिए अपने आपको हेल्दी बनाए इस वीडियो को देखे और अपने व्यूस को हमाई साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्च से रिलेटीड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए